वेलकम टू माई चैनल डेकोरेशन विद नेचर ये देखिए जब चैनल का नाम ही हमारा डेकोरेशन है और विद हमारे ये नेचर के साथ तो आज हम एक छोटा सा कॉर्णर है टेबल टॉप हम डेकोरेट करके दिखा रहे हैं ये ये देखिए विदाउट लाइट प्लांट आरे या अध्या के लिए ने इसुंटर जैखा र्लाइए ने देखिये एक हम्मारी वीडियो ये अधूरी है ये ये यह में अमर एम्रेला प्लांट है है तो इन्डूर प्लांट के लिए पहुत अच्छा है हर आअट्डोर के लिए ख्या-ध Chopине के ये आवर मितलब सेमी अधेलए में रख सकते हैं मतलब बैक आधरिए सनलाइट प्रवजी जय होगे यहां से और यहां कितने चुंदर मतलब इसके इस एक कंट्रास्ट में है हमारे यह ढिए और यह हमारी यह लेवजार्थ में आता है इसको umbrella plant भी बोलते हैं यह देखिए क्योंकि बिल्कुल देखो कितने umbrella कीत रही है इसके लिए जैसे कि और यह देखिए वही mostly videos में मैं बोलती हूं कि आप एक नहीं दो plants लगाएं थाकि वह एक दूसरे को देखके happy होते हैं और मतलब लगता है competition होता है में कापस में एक दूसरे को देखके कि हम ज्यादा बढ़ रहे हैं हम कम बढ़ रहे हैं यह देखिए और यह देखा यह बिल्कुल जैसे यह यहां से अगर हम तोड़े भी तो यह लगता है विल्कुल umbrella की तरह है और यह देखिए कितने सुन्दर है इसको देखिए के अर भी बहुत आसान है वही साल में मौस्टली प्लांट में देते ही हैं हम दो बार फर्टिलाइजर दे दीजिए और यह दखिए इसके ओनली यह भी मौस्टली वीडियो में बताया है मतलब यह 50% प्लांट यह हमारी स्टैम से ही लगते हैं यहां से हम काटेंगे फिर इसको लगा देखेंगे तो और यह मौस्टली फैब में रेणी सीजन में बहुत जल्दी ग्रो करते हैं यह देखें कितना मस्तोर रखा यह देखें लिए तो इंडोर प्लांट के लिए यह हमारा अम्परेल प्लांट मतलब बहूत अच्छा रहता है और इसको मैं मौस्टली देखिए यही करती हूं कि 15 दिन बाद शिफ्टिंग कर देती हूं 15 दिन बाद मैं यहां पर अलग प्लांट होगा मेरा मतलब दो अलग एक्स्ट्रा लग जैसने प्लांट रख दीजिए पर यह बिल्कुल ही पूरा यह मुझे नहीं लगता है सेमी शेटी एरिया हो तो रूंग के अंदर बैटर है पर यह पूरा यह अंदर नहीं रह सकते अगर आपकी विंडियों खुली नहीं है अगर विंडियों बंद है तो इन्हें चेंज कर पंदरा दिन के लिए कुई और प्लांट एक्स्ट्रा बनाकर रख लीजिये दो दिन और यह देखिए हमने बीच में हमारे भुद्धा जी है और यह देखो पॉजिटिव बाइब से मतलब नेचर हो गया लाइट हो गी है बुद्धा जी हो गया है और यह हमारी कितनी पॉ इसमें भी हम फ्लावर पोट रख सकते हैं यह पोट स्टेन वो है उमारा प्लांटर रहें देखो इसके अंदर भी लाइव प्लांट भी रख सकते हैं पहले मैंने लिखा रखा हुआ था शायद मुनी प्लांट आपने मेरी वीडियो में देखा होगा लास्ट वाली में और य यह हमारा टेबल टॉप है और यह चेंज करती रहती हूं चेंज करने से थोड़ा सा वैसे भी पॉजिटिविटी लगती है और मन को भी अच्छा लगता है सारा ना अब इनका यह फुल वी रिवो देखिए व्यू यह देखा कितना सुंदर होगा है यह देखिए यह पास स और यह बिल्कुल मेंटेन करने बिल्कुल असान होते हैं हमारे इंडोर प्लांट और जैसे चैनल का नाम ही डेकोरेशन वीद नेचर है यह देखिए वादल इसी प्रकार आप भी कुछ और सेजेशन हो साइड में भी रख सकते हैं और इतना मतलब शापीशेंट है क्योंकि इसके आगे भी हम यह रख सकते हैं इधर स्मॉल पॉट्स रख सकते हैं पर ज्यादा नहीं देखिए हमारा कितना मतलब सुन्दर यह हमारा टेबल टॉप हो गया ही कॉर्णर टॉप में भी बहुत सुन्दर लगेगा यह फुल यह देखिए और जब बिल्कुल ही इसकी जै गया यह पानी यहां भी देख सकते हैं हलका सदे के गिला रह रह रहे हैं और यह देखिए जैसे हमारा प्लांटर रहन यह मंगा सकते हैं और इसमें से कितनी सुन्दर लग only और यह हमारी जिसकी बांड़ के लिए बैस्त तो आप मतंलब इंडॉर में एक तो यह ज़टते है नहीं, यह सब जो टेरा कोटा के पोट होते हैं, ज़ट जाते हैं, और यह देखे, ज़्दा बड़े साइज भी नहीं है, इस पोट का न है, यह तो आप अप रोड साइट या वोलाइन कहिंसे माम गा और साप सुत्रे रहते हैं उंडॉर के लिए न, और यह देख, इस ही परकार है, आप भी मेरे वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपना घर ऐसे ही डेकोरेट करते रहें, थैंक्यों.